और आज हम बात करेंगे article 25 की। इंडियन पॉलिटी में मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट सीरीज का यह हमारा ग्यारहवा लेक्चर है। अगर आपने हमारी प्रीवियस जो सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप वन बाय वन उन वीडियो को देखिए, जिससे आपको मौलिक अधिकारों को लेके आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। मैं आपको इसका एक बार क्विक रिवीजन करवा देती हूँ, क्योंकि आज हम धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार को पढ़ने वाले हैं। इसके पहले हम देखते हैं, ये हमारे प्रीवियस लेक्चर का ही एक पार्ट कॉपी है, जिसमें हमने सबसे फर्स्ट पार्ट है जिसमें हमने बताया था कि मूल अधिकार क्या होते हैं। ये संविधान के भाग तीन में आर्टिकल 12 से 35 तक दिए गए हैं और भाग तीन को इसे भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। और हमारे संविधान में मूल रूप से सात मूल अधिकार थे, लेकिन 1978 में हमारे संविधान में 44 अमेंडमेंट एक्ट पारित हुआ और संपत्ति के अधिकारों को मूल अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया और उसे कानूनी अधिकार बना दिया गया है। सो, आज जो है वर्तमान में छह मूल अधिकार ही हैं, जिसमें है समता का अधिकार, जो हम हमारे प्रीवियस वीडियोस में बड़े ही अच्छे से और सिंपल लैंग्वेज में हमने समझा है। आर्टिकल 14 से 18 के बीच जो है स्वतंत्रता का अधिकार, जो आर्टिकल 19 से 22 के बीच में दे रखे हैं, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो आर्टिकल 23 और 24 में है, और आज हम देखेंगे धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जिस जो आर्टिकल 25 से 28 तक समझाए गए हैं। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार आर्टिकल 29 से 30 तक दिया हुआ है, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसे आर्टिकल 32 में समझाया गया है। इन सभी आर्टिकल्स में आज हम जो है फोर्थ नंबर के फंडामेंटल राइट धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की चर्चा करेंगे। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार क्या होता है, ये धर्म से रिलेटेड है और ये आर्टिकल 25 से 28 तक समझाया गया है। हम जानते हैं हमारी संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है बयालीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था। धर्मनिरपेक्ष मतलब भारत किसी एक धर्म को मानने वाला देश नहीं, बल्कि यह सभी धर्मों को के मानने वाले लोगों को अपने यहाँ जगह देता है। तो आर्टिकल 25 में क्या कहा गया है, अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता, अंतःकरण की स्वतंत्रता क्या होती है यह हमने आगे अच्छे से समझाया हुआ है, लेकिन हमें वन लाइन फैक्ट में इस बात को याद रखना पड़ेगा। सो हम सबसे पहले इसको कंप्लीट करते हैं। सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने का समान हक होगा। अर्थात अर्थात हम इसे नीचे समझते हैं।
सबसे पहले यहाँ पर जो वर्ड आया हुआ है अंतःकरण, इसका क्या अर्थ हुआ? अंतःकरण की स्वतंत्रता। अंतःकरण की स्वतंत्रता में ये बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति को भगवान या उसके रूपों के साथ अपने ढंग से अपने संबंध को बनाने की आंतरिक स्वतंत्रता दी गई है। मतलब आप किसी भी धर्म को मानते हो, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जो भी आप जिस भी ईश्वर को मानते हो, अपने गॉड को मानते हो या उसके किसी भी रूप को, आप उसे मूर्ति रूप में मानिए, आप उसे शिवलिंग रूप में मानिए, आप उसे इनविजिबल रूप में जो है हाँ मानिए, और आपको किसी भी रूप में मानिए, हमारा संविधान आपको इजाज़त देता है और आप उसे अपने संबंध, किसी भी प्रकार से अपने संबंध को बना सकते हैं। आप उसे अपना ऊपर खुदा बोल सकते हैं, ईश्वर बोल सकते हैं, या सुदामा ने जैसे श्री कृष्ण को फ्रेंड, दोस्त, सखा माना था, वैसा मान सकते हैं, या मीराबाई ने जैसे कि श्री कृष्ण से अपना संबंध बनाया था, प्रेम रूपी संबंध बनाया था पति रूप में, आप किसी भी तरीके से मान सकते हैं। ये मानना है, मतलब अंतःकरण, मतलब अपने आंतरिक स्वतंत्रता है, मन की स्वतंत्रता है अंदर की, कि आप आपकी आस्था किसी में भी रखिए, हमारा संविधान इसकी इजाज़त देता है। ठीक है, आप नास्तिक रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, अंतःकरण की स्वतंत्रता है। तो बिल्कुल यहाँ पर इजीली बताया गया है कि आप किसी भी धर्म को मानते हो या उसके किसी भी ईश्वर को मानते हो, आपको किसी भी फॉर्म में आप मान सकते हैं और उससे कैसे भी रिलेशन अपने मन में बना सकते हैं, इसकी जो है आंतरिक स्वतंत्रता दी गई है। फिर हमने आगे देखा था कि धर्म को अबाध रूप से मानने, मानने यानी कि अबाध रूप, अबाध रूप से मानने का अर्थ क्या हुआ? तो इसका अर्थ हुआ कि अपने धार्मिक विश्वास और आस्था की सार्वजनिक और बिना भय के घोषणा करना। मतलब आप ईश्वर के किसी भी रूप को मान सकते हैं, आप कह सकते हैं हम तो इस ईश्वर को मानते हैं, आप नहीं भी कह सकते हैं, ठीक है, किसी प्रकार की कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तो अपने धार्मिक विश्वास और आस्था की सार्वजनिक और बिना भय की घोषणा का अधिकार आपको दिया गया है। आचरण का अधिकार यहाँ पर बताया गया है। आचरण क्या होता है, हम यहाँ पर चार टर्मिनोलॉजी, जो हमारा ऊपर वाला स्टेटमेंट है उसमें हम चार टर्म को समझ रहे हैं। आचरण का अधिकार क्या होता है, तो धार्मिक पूजा, परंपरा, समारोह करने और अपनी आस्था और विचारों के प्रदर्शन की स्वतंत्रता है। ठीक है, आप किसी भी तरीके से अपने धर्म को मान सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, किसी प्रकार का कोई ओवरफ्यूजन नहीं है कि आपको यही करना है। आपकी जैसी इच्छा, आप अपने ईश्वर को उस तरीके से मान सकते हैं। देखा होगा आपने, समारोह निकलते हैं, ताजिए निकलते हैं, उड़ीसा में जो है जगन्नाथ जी की यात्रा निकल आ, निकलती है या फिर गणेश उत्सव मनाया जाता है कि या धार्मिक पूजा में आप किस तरीके से पूजा करना चाहते हैं, आप किसी भी तरीके से अपना आचरण कर सकते हैं। प्रसार का अधिकार, फोर्थ पॉइंट हमने समझाया है प्रसार का अधिकार, मतलब अपनी धार्मिक आस्था के प्रचार और प्रसार का अधिकार भी दिया गया है। तो ये जितनी भी बातें हमने यहाँ पर समझी है वो सभी बातें यहाँ पर एक ही लाइन में कही गई है कि सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता का, धर्म को अबाध रूप से मानने का, आचरण करने का और प्रचार करने का समान हक होगा। मतलब यहाँ पर सभी का इक्वल राइट है, किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया गया है। आप ईश्वर को किसी भी रूप में मान सकते हैं। अब 25 में कह दिया, अब 25 में कुछ जो है आगे जाके रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं कि आप क्या नहीं कर सकते हैं या आपको अपना धर्म किस तरीके से आचरण करना है, ठीक है। तो article 25 2 में ये जो 25 2 का क्लॉज है इसमें बताया गया है जो कि धर्म की स्वतंत्रता पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगाता है। मतलब क्या प्रतिबंध लगाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसी भी बुक में आपको शायद ही इतने सीक्वेंस में मिलेगा, ठीक है। तो देखिए, धर्म के नाम पर कोई ऐसा कार्य नहीं किया जा जा सकता जो सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार एवं जनता के स्वास्थ्य के विरुद्ध हो। मतलब हमने यहाँ पर ऊपर तो हम सारी स्वतंत्रता दे रहे हैं, लेकिन आप ये नहीं बोलोगे अरे हमारे धर्म में तो ये है कि हमें तो पशु बलि देना है, हमें तो शिशु बलि देना है, हमें तो मानवों की बलि देना है। तो ये इस जो है हमारा संविधान इसकी इजाज़त नहीं देता है। अर्थात यहाँ पर प्रतिबंध लगाए गए हैं। ऊपर वाली कंडीशन तो है, लेकिन यदि सामाजिक सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार और जनता के स्वास्थ्य की बात हो तो आप जो है आप पर राज्य प्रतिबंध लगा सकता है। जैसे धर्म के नाम पर मानव बलि, शिशु बलि या अस्पृश्यता जो टचेबिलिटी होती है उसको मानना कि अरे हमारा धर्म है अब इसको टच ना कीजिए, इस तरीके से कुछ चीज़ें नहीं होगी। अभी हमने यहाँ पर ऊपर कहा था कि अब हम अंतःकरण की स्वतंत्रता है, ईश्वर की किसी भी रूप को मान सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं, घोषणा कर सकते हैं, लेकिन इसका ये अर्थ बिल्कुल नहीं है कि चलो भैया हम हमारे धर्म को मान रहे हैं अब आपको भी हमारे धर्म को मानना होगा। मतलब धर्मांतरण की भी अनुमति article 25 नहीं देता है। आप अपना धर्म मान रहे हैं तो अपने धर्म को दूसरों के ऊपर ना थोपिए, क्योंकि हमारा संविधान केवल हम जो article 25 में कहा गया है यही कहा गया है कि आपके धर्म को आप सभ्यता से आचरण कीजिए, आपका है। अंतःकरण की स्वतंत्रता मतलब आपकी आंतरिक स्वतंत्रता है, मानने का है, बिना भय मुक्त होकर बता सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप अपने धर्म को किसी अन्य व्यक्तियों के ऊपर नहीं थोप सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर धर्मांतरण की स्वतंत्रता नहीं देता है हमारा संविधान। अब सेकंड है कि बहुत इंपॉर्टेंट है। व्यक्ति की धार्मिक स्वतंत्रता राज्य द्वारा समाज कल्याण एवं सुधार में बाधा उत्पन्न नहीं कर सकती। मतलब जो article 25 है, धर्म को लेकर हमें कई स्वतंत्रता दे रहा है, लेकिन अगर समाज कल्याण नहीं है या उसमें सुधार में बाधा उत्पन्न कर रहा है तो राज्य उन पर प्रतिबंध लगाएगा। कैसे? राज्य कानून बनाकर उन सामाजिक कुरीतियों व अंधविश्वासों का उन्मूलन कर सकता है, जैसे सती प्रथा। हम सब जानते हैं सती प्रथा में क्या होता है कि जब किसी स्त्री के पति की मृत्यु हो जाती है तो उसे ही जो है उसके साथ चिता पर जला दिया जाता था। ये एक प्रथा थी जो धर्म के नाम पर चली आ रही थी, लेकिन जिसको लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा 1829 में प्रतिबंधित कर दिया गया था या आज भी प्रतिबंधित है। देवदासी प्रथा नहीं कर सकते, धर्म के नाम पर इस प्रकार का आप आचरण जो है नहीं कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको बड़े ही अच्छे से article 25 समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आया है या आप इस वीडियो को डिसलाइक करते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching.